नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम मौसम और खेती में। मैं हूं आपके साथ लवीना शर्मा और मेरे साथ है मेरे सहयोगी आकाश। आकाश, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
दोस्तों, नववर्ष की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे और सबसे पहले बात कर लेते हैं देश के किन किन क्षेत्रों में बारिश होने के आसार हैं। आकाश बताइए।
तो जैसे कि आपने बारिश की बात की तो उत्तर भारत से शुरू करते हैं। तो हिमालय के जो पश्चिमी क्षेत्र हैं वहाँ पे इस पूरे हफ्ते बारिश होने के पूरे आसार हैं।
हम्म।
उसी कतार में अगर हम पूर्वोत्तर भारत की तरफ बढ़ते हैं और जो भारत के कुछ पूर्वी राज्य हैं जैसे पश्चिम बंगाल, तो वहाँ पर भी देखा जा सकता है कि इस पूरे हफ्ते बारिश होने के अच्छे खासे आसार हैं।
हम्म। जी।
अब बारिश की बात करते हुए हम आते हैं दक्षिणी भारत की ओर। तो दक्षिणी भारत में जैसे कि हम पिछले कई हफ्तों से यानी पिछला पूरा महीना वहाँ पे बारिश का माहौल बना रहा, तो नए साल में भी इस हफ्ते भी वहाँ पे बारिश होने के पूरे आसार हैं।
हम्म।
जैसे कि तमिलनाडु और केरल जैसे राज्यों में इस पूरे हफ्ते बारिश होने के पूरे पूरे आसार हैं। इसी के साथ अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी इस हफ्ते बारिश हो सकती है।
जी।
अब इसके अलावा मध्य भारत की बात करें और पश्चिमी भारत जैसे कि गुजरात हो गया और उसी के साथ मध्य भारत में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश जैसे इलाकों में मौसम शुष्क रहने वाला है।
हम्म।
हालांकि बादल छाए रहने के आसार हैं, लेकिन कुल मिलाकर ये देखा जा सकता है कि जो मध्य भारत है वहाँ पे इस पूरे हफ्ते मौसम सही रहेगा।
हम्म। जी, तो ये तो बात थी कि किन किन क्षेत्रों में बारिश होने के आसार है, कैसा मौसम रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं खेती पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है और शुरुआत करेंगे उत्तर भारत से। जम्मू कश्मीर की बात करें तो वहाँ के किसान इस हफ्ते क्या कर सकते हैं?
तो जम्मू कश्मीर से हम शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस पूरे हफ्ते वहाँ पे बारिश होने के आसार हैं, तो बारिश को देखते हुए वहाँ के किसान भाई सरसों रबी दालों की फसलों में नमी का संरक्षण कर लें, जिससे उनकी फसलों को काफ़ी मदद मिल सकती है।
जी।
इसी के साथ ही खरपतवार को निकालने का वक्त हाथ चला है, तो ये कार्य वहाँ के किसान भाई पूरा कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इसी के साथ लहसुन का रोपण वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं। साथ ही जम्मू कश्मीर का जो शीतोष्ण क्षेत्र है वहाँ पे प्याज की रोपाई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी, तो इस हफ्ते देखा जाए तो जम्मू कश्मीर के किसान लहसुन का रोपण कर सकते हैं। इसी के साथ प्याज की रोपाई के लिए हफ्ता सही रहेगा। इसके अलावा कोई और सुझाव?
इसके अलावा जैसा कि हम सब जानते हैं जम्मू कश्मीर केसर की खेती के लिए काफ़ी मशहूर है। तो जो किसान केसर की खेती कर रहे हैं या केसर जो उगा रहे हैं उनमें से खरपतवार नियंत्रण के लिए हाथ से निराई करने का वक्त है।
बिल्कुल। हम्म।
ऐसा करने पे केसर की जो फसल है उस पर कोई नुकसान नहीं होगा। इसी के साथ केसर के खेतों में से ऐसी कोई व्यवस्था कर ले जिससे जल निकासी हो सके, पानी अच्छे से निकल सके वहाँ से।
जी।
इसी के साथ अब मवेशियों की बात करते हैं, जो जम्मू कश्मीर के पशुपालक हैं उनको ये हिदायत है कि बारिश के साथ साथ ठंड बढ़ने के भी आसार होते ही हैं, तो ठंड से बचाने के उपाय ज़रूर कर लें अपने मवेशियों के लिए।
जी, साथ ही जम्मू कश्मीर के किसानों को ये सलाह है कि जो किसान वहाँ पे केसर की खेती कर रहे हैं उसमें से खरपतवार निकालने का कार्य ज़रूर कर लें और इसी के साथ ठंड काफ़ी बढ़ने वाली है तो मवेशियों का ख्याल रखना भी ज़रूरी है, उन्हें ठंड से बचाने के लिए प्रबंध कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश की।
हिमाचल प्रदेश का रुख करेंगे तो आ, कहना चाहूँगा हिमाचल प्रदेश का जो निचला और जो मध्य पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पे प्याज का रोपण करने का सही समय है, तो किसान भाई ये कार्य कर सकते हैं।
हम्म।
इसी के साथ हिमाचल प्रदेश का जो मध्य पहाड़ी जो इलाका है, जो आमतौर पे जहाँ पे अर्धशुष्क मौसम रहता है, तो उन क्षेत्रों में फूल गोभी, बंद गोभी की पिछेती किस्मों की रोपाई और प्याज का रोपण वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी।
इसके अलावा जो हिमाचल प्रदेश का उच्च पहाड़ी और शुष्क इलाका है वहाँ पे चीनी बंद गोभी, बंद गोभी और धनिया की बुआई को वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी, तो कुल मिला के देखा जाए तो हिमाचल प्रदेश के किसान इस हफ्ते सब्जियों की बुआई कर सकते हैं, इसी के साथ प्याज का रोपण भी इस हफ्ते किया जा सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं उत्तराखंड की।
उत्तराखंड का रुख करेंगे तो उत्तराखंड के मौसम को देखते हुए उत्तराखंड का जो पहाड़ी इलाका है वहाँ पे गेहूं की सिंचाई का कार्य करने का वक्त हो चला है, तो किसान भाई ये कार्य कर सकते हैं। साथ ही साथ अपने खेतों में जो गेहूं वो उगा रहे हैं वहाँ पे यूरिया का छिड़काव कर लें, जिससे फसल की सेहत भी अच्छी खासी बनी रहेगी।
हम्म।
इसके अलावा जैसे कि मौसम वहाँ पे सर्द है और बारिश होने के भी आसार हैं, तो जाहिर सी बात है धुंधले मौसम को देखते हुए सरसों की फसल को रोग से बचाने की कोशिश करनी होगी, जिसके लिए दो मिलीलीटर मेलाथीन प्रति लीटर पानी में मिलाकर इसका छिड़काव करें, जिससे उनकी जो फसलें हैं वो सेहतमंद रहेंगी और कीटों से भी सुरक्षित रहेंगी।
जी। उत्तराखंड के किसानों को ये सलाह है कि वो इस हफ्ते गेहूं की फसलों में सिंचाई का कार्य कर लें, इसी के साथ यूरिया का छिड़काव भी जरूर कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं पंजाब की।
पंजाब का रुख करेंगे तो पंजाब के सर्द मौसम को देखते हुए किसानों को यह हिदायत है कि सब्जियों को पाले से बचाने के लिए खेतों में धान की भूसी या सरकंडे का इस्तेमाल करें, जिससे जो फसलें हैं वो ठंड से बची रहेंगी। साथ ही साथ जो गेहूं की पिछेती किस्म है, देरी से बोए जाने वाली किस्म है, उनकी बुआई का कार्य पूरा कर लें। इसके अलावा सरसों की फसल को भी पाले से बचाना होगा, जिसके लिए शाम के वक्त हल्की सिंचाई करनी होगी किसान भाइयों को, जिससे सरसों की फसल पे कोई असर ना हो।
जी, तो पंजाब के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वो पाले से अपनी फसलों को बचाएं, इसी के साथ गेहूं की पिछेती किस्मों की बुआई इस हफ्ते पूरी कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं हरियाणा की।
हरियाणा की तरफ चलते हुए जो पश्चिमी इलाका है हरियाणा का, वहाँ पे चावल की कटाई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं। इसी के अलावा सब्जियों की बात करते हैं तो प्याज, टमाटर की तैयार पौध, फूल गोभी और बंद गोभी की रोपाई का कार्य भी किया जा सकता है इस हफ्ते मौसम को देखते हुए।
इसके अलावा जो हरियाणा के किसान गेहूँ की फसल या गेहूँ की खेती कर रहे हैं, सिंचाई का वक्त हो चला है तो अपने खेतों में सिंचाई कर लें। साथ साथ जैसे कि हरियाणा का मौसम भी इस पूरे हफ्ते सर्द रहेगा तो धुंधले मौसम यानी कोहरे की वजह से सरसों की फसल पे कोई नुकसान ना हो, कोई रोग ना लगे, इस चीज़ के उपाय करने होंगे। तो संभावनाएं ऐसी हैं सर्दी मौसम को देखते हुए कि ऐसा हो सकता है, तो इसके उपाय वहाँ के किसान भाई ज़रूर कर लें।
जी। जी, तो हरियाणा के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वो धान की कटाई का कार्य जरूर कर लें। इसी के साथ गेहूं की अगेती किस्मों में सिंचाई का कार्य इस हफ्ते किया जा सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम दिल्ली की।
दिल्ली का रुख करेंगे तो दिल्ली का जो पश्चिमी अर्ध शुष्क इलाका है वहाँ पे गेहूं की पिछेती किस्म, उसमें 125 किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से बुआई जारी रख सकते हैं जो किसान भाई गेहूं की खेती करना चाहते हैं। इसके अलावा टमाटर की तैयार पौध, फूल गोभी, बंद गोभी, गांठ गोभी और ब्रोकली की रोपाई कर लें। जो किसान भाई इन गोभियों को उगाने में दिलचस्पी रखते हैं उनके लिए ये वक्त बिल्कुल सही है।
जी, तो दिल्ली के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वो गेहूं की पिछेती किस्मों की बुआई कर सकते हैं। इसके साथ गोभी की रोपाई के लिए हफ्ता सही रहेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की।
उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो ठंड तो चरम पे है, जैसा कि सबको पता है। आ, तो मौसम को देखते हुए जो उत्तर प्रदेश का मध्य मैदानी क्षेत्र है वहाँ पे पकी हुई तोरिया की कटाई का कार्य किया जा सकता है।
जी।
इसी के साथ साथ उत्तर प्रदेश का जो बुंदेलखंड वाला इलाका है वहाँ पे सरसों, गेहूँ, चना, मटर, राजमा और मसूर में सिंचाई के बाद निराई का कार्य कर सकते हैं, क्योंकि वक्त बिल्कुल अनुकूल है इन कार्यों के लिए। इसी के साथ जो किसान भाई गन्ना उगा रहे हैं, गन्ने की फसल में 20 दिन के अंतराल में ज़रूर सिंचाई कर लें, जिससे फसल अच्छी होगी और खेती करने में भी आसानी होगी। इसके अलावा पूर्वी मैदानी क्षेत्र जो है उत्तर प्रदेश का, वहाँ पे गेहूं और अलसी की बुआई जल्द से जल्द पूरी कर लें मौसम को देखते हुए, जिससे किसी तरीके का नुकसान ना हो। साथ ही 15 से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर जो किसान भाई प्याज उगा रहे हैं तो दूरी का ज़रूर ध्यान रखें कि 15 से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर प्याज का रोपण शुरू किया जा सकता है।
हम्म।
और जो उत्तर प्रदेश का मध्य मैदानी इलाका है वहाँ के किसान भाई और जो पशुपालक हैं, जो मवेशियाँ उनके पास है, उनको ठंड से बचाना होगा, उसके लिए उपाय कर लें। साथ ही उनके खाने का भी विशेष ध्यान रखना होगा, जिसके लिए 40 से 50 ग्राम खनिज मिश्रण उन्हें रोज़ खाने में देना होगा।
उत्तर प्रदेश के किसानों को ये सलाह है कि वो इस हफ्ते सूरजमुखी की बुआई कर सकते हैं। साथ ही गेहूं की पिछेती किस्मों की बुआई इस हफ्ते पूरी कर लें। इसी के साथ गेहूं की अगेती किस्में और गन्ने की फसलों में सिंचाई का कार्य इस हफ्ते किया जा सकता है और मवेशियों को ठंड से बचाने के इंतजाम भी जरूर कर लें। फिलहाल वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी हमारी चर्चा जारी रहेगी।
मिजोरम की खेती का हालचाल जानते हैं तो इस पूरे हफ्ते धान की कटाई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी।
साथ ही साथ केला, बैंगन, मटर, टमाटर, सरसों और तोरिया में सिंचाई करने का वक्त हो चला है, तो वहाँ के किसान भाई ये कार्य पूरा कर सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। अब जान लेते हैं कि पूर्वोत्तर भारत के किसान इस हफ्ते क्या कर सकते हैं। आकाश बताइए।
तो पूर्वोत्तर भारत में सबसे पहले जैसे कि मैं बताना चाहूँगा, पहले भी मैंने बताया कि इस पूरे हफ्ते बारिश होने वाली है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं आसाम से। तो आसाम के किसान भाई बोरो धान की नर्सरी बुआई का कार्य जारी रख सकते हैं। इसी के साथ उत्तरी मैदानी इलाका और बराक घाटी इलाका, वहाँ पे 45 दिन पुरानी बोरो धान की पौध की रोपाई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं। इसी के साथ ही इन क्षेत्रों में धुंधले मौसम को देखते हुए आलू और टमाटर में रोग होने की संभावनाएं हैं, तो इसके लिए उचित उपाय किसान भाई को, भाइयों को करना होगा।
जी।
साथ ही साथ जो गेहूं की अगैती किस्म है, यानी कि प्रारंभिक बोई जाने वाली गेहूं, उसमें सिंचाई करने का वक्त हो चला है, तो ये कार्य वहाँ के किसान भाई ज़रूर कर लें।
जी।
इसके अलावा उत्तर पूर्वी क्षेत्र जो है आसाम का, अब बात करते हैं यहाँ के मुर्गी पालकों की, यानी कि पोल्ट्री फार्मर्स की, तो वही बात कि अपनी मुर्गियों को गर्माहट देने के लिए और ठंड से बचाने के पूरे इंतज़ाम कर लें।
जी, तो असम के किसानों को ये सलाह है कि वो इस हफ्ते बोरो धान की बुआई कर सकते हैं। इसी के साथ गेहूं की अगेती किस्मों में सिंचाई का कार्य जरूर कर लें। इसी के साथ वहाँ के मुर्गी पालकों को ये सलाह है कि वो मुर्गियों को ठंड से बचाने के इंतजाम जरूर कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं मेघालय की।
मेघालय का रुख करेंगे तो जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताया था कि बारिश वहाँ पे इस पूरे हफ्ते बनी रहेगी, तो मौसम को देखते हुए मटर, मसूर और तोरिया की जीरो टिलेज तकनीक से बुआई का कार्य जारी रख सकते हैं।
हम्म।
इसी के साथ साथ सरसों की जिन फसलों में फूल निकलने लगे हैं उनकी सिंचाई का कार्य किसान भाई पूरा कर सकते हैं।
जी।
इसके अलावा बोरो धान की रोपाई के लिए भूमि तैयार करना जो किसान इस कार्य को कर रहे हैं जारी रखें। साथ ही साथ मेघालय का जो निचला हिस्सा है, जो निचले क्षेत्र हैं, वहाँ पे बोरो धान की नर्सरी तैयार करने का सही वक्त है, तो किसान भाई इस कार्य को पूरा कर सकते हैं।
तो मेघालय के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वो सरसों की फसल में सिंचाई का कार्य कर लें, साथ ही बोरो धान की खेती के लिए हफ्ता सही रहेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं हम नागालैंड की।
नागालैंड का रुख करेंगे तो नागालैंड के किसान भाई तोरिया, मटर और बाकी सब्जियों में हल्की सिंचाई कर लेते हैं।
जी।
अब अगले राज्य का रुख करते हैं त्रिपुरा। त्रिपुरा के किसान भाई जो उष्णकटिबंधीय मैदानी क्षेत्र के आसपास जो रहते हैं, जो खेती करते हैं उस इलाके में, वहाँ पे हर दूसरे दिन सरसों और मसूर में हल्की सिंचाई कर लें।
हम्म।
इसी के साथ साथ सिंचाई के बाद मिट्टी में नमी का संरक्षण कर लें, नमी को बनाए रखें। इसी के साथ धुंधले मौसम को देखते हुए आलूओं की जो फसल है उसमें एक बीमारी जिसका नाम अगेती झुलसा है, वो होने की काफ़ी संभावनाएं हैं, तो इस बीमारी से बचने के हर एक उपाय वहाँ के किसान भाइयों को करना होगा।
जी। त्रिपुरा के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि सरसों और मसूर में सिंचाई का कार्य जरूर कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं मणिपुर की।
मणिपुर के किसान भाई रबी मक्का की बुआई जारी रख सकते हैं।
हम्म।
इसी के साथ साथ सरसों, मटर, आलू और मसूर में हल्की सिंचाई कर लें।
अब हम मिज़ोरम का रुख करते हैं, मिज़ोरम की खेती का हालचाल जानते हैं। तो इस पूरे हफ्ते धान की कटाई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी।
साथ ही साथ केला, बैंगन, मटर, टमाटर, सरसों और तोरिया में सिंचाई करने का वक्त हो चला है, तो वहाँ के किसान भाई ये कार्य पूरा कर सकते हैं।
तो मिजोरम के किसानों को ये सलाह है कि वो इस हफ्ते धान की कटाई का कार्य जरूर कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं पूर्वी भारत की।
पूर्वी भारत की बात करेंगे तो शुरुआत करते हैं पश्चिम बंगाल से। वहाँ के शुष्क मौसम को देखते हुए गंगा के आसपास वाला जो इलाका है वहाँ पे कृषि संबंधी कार्य अभी ना करें, क्योंकि समय इस चीज़ के लिए अनुकूल नहीं है। इसलिए वहाँ के किसानों को हिदायत है कि ऐसा कोई भी कार्य ना करें जो कृषि से जुड़ा हुआ है।
जी।
इसके अलावा कटी हुई फसलों को सुरक्षित स्थान पर रखें ताकि आगे चलकर किसान भाइयों को किसी भी तरीके का नुकसान ना हो। इसके अलावा जलोढ़ क्षेत्र जो पश्चिम बंगाल का है, वहाँ पे धान की नर्सरी को ठंड और पाले से बचाने के लिए रात के वक्त पॉलीथीन से ढकना होगा। साथ ही साथ दो से तीन सेंटीमीटर तक पानी को स्थिर रखना होगा, जिससे उनको उचित फ़ायदा मिल सके।
तो पश्चिम बंगाल के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वहाँ की मौसम की स्थिति को देखते हुए इस हफ्ते कृषि संबंधी कार्य फिलहाल ना करें। इसके अलावा कोई और सुझाव?
इसके अलावा लाल मिट्टी वाले क्षेत्र जो पश्चिम बंगाल के हैं, वहाँ पे बोरो धान की रोपाई जारी रखी जा सकती है। इसी के साथ साथ जलोढ़ और तराई वाले इलाकों में बोरो धान की खेती के लिए किसान भाई नर्सरी तैयार कर सकते हैं। साथ ही साथ जो किसान भाई सूरजमुखी उगाना चाहते हैं, सूरजमुखी की खेती करना चाहते हैं, तो ये वक्त बिल्कुल सही है कि बुआई के लिए अपनी खेत की भूमि तैयार कर लें। इसी के अलावा पश्चिम बंगाल का जो पहाड़ी इलाका है और जो तराई वाला इलाका है, वहाँ पे जो मुर्गी पालक हैं उनको वही हिदायत कि अपनी मुर्गियों को बचाने के लिए, ठंड से बचाने के लिए बल्ब का इंतज़ाम कर लें ताकि मुर्गियों को गर्माहट मिल सके।
जी। साथ ही पश्चिम बंगाल के किसानों को इस हफ्ते ये भी सलाह है कि सूरजमुखी की बुआई के लिए भूमि तैयार कर सकते हैं। इसी के साथ वहाँ के मुर्गी पालक मुर्गियों को ठंड से बचाने के इंतजाम जरूर कर लें। चलिए आकाश, अब बात करते हैं बिहार की।
बिहार का रुख करेंगे तो बिहार के किसान भाइयों के लिए यही हिदायत है कि 20 से 25 दिन पुरानी गेहूं की जो फसलें हैं उनमें सिंचाई का वक्त हो चला है, तो ये कार्य पूरा किया जा सकता है।
जी।
इसी के साथ 30 किलोग्राम प्रति एकड़ में यूरिया का छिड़काव सिंचाई के दो दिन बाद करें, जिससे उनको उचित फ़ायदा होगा।
जी।
इसके अलावा ठंड से बचाने के लिए टमाटर, मिर्च और बाकी सब्जियों में हल्की सिंचाई कर लें। इसी के साथ साथ बोरो धान की नर्सरी के बुआई का कार्य जारी रख सकते हैं। और जो बिहार का दक्षिणी जलोढ़ क्षेत्र है वहाँ पे गेहूं की पिछैती किस्म की बुआई का कार्य पूरा किया जा सकता है।
जी। साथ ही बिहार के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि गेहूं की अगेती किस्मों में सिंचाई का कार्य कर लें। इसी के साथ गेहूं की पिछेती किस्मों की बुआई इस हफ्ते पूरी की जा सकती है। इसी के साथ बोरो धान की नर्सरी बुआई के लिए हफ्ता सही रहेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं छत्तीसगढ़ की।
छत्तीसगढ़ का रुख करेंगे तो छत्तीसगढ़ का जो मैदानी इलाका है वहाँ पे गेहूं और सब्जियों की फसल में सिंचाई का कार्य पूरा कर सकते हैं। इसी के साथ साथ प्याज का रोपण वहाँ के किसान भाई पूरा कर लें।
इसके अलावा जो छत्तीसगढ़ का पठारी क्षेत्र है और वहाँ पे जो लोग गेहूँ उगा रहे हैं और गन्ने की जो पिछैती किस्म की जो खेती करना चाहते हैं तो उसकी बुआई का कार्य पूरा कर सकते हैं।
जी। जी।
इसके अलावा गेहूँ, चने और आलू में हल्की सिंचाई करने का वक्त हो चला है, तो ये कार्य भी वहाँ के किसान भाई पूरा कर सकते हैं। साथ ही साथ तापमान में गिरावट को देखते हुए जो पशुपालक हैं तो उनके लिए वही हिदायत है कि अपने पशुओं को ठंड से बचाने के हर एक उपाय कर लें। साथ ही साथ जो पोल्ट्री फार्मर्स हैं, जो मुर्गी पालक हैं, उनको भी इस बात का खास ध्यान रखना होगा कि उनकी जो मुर्गियां हैं वो ठंड से बची रहें और उनको गर्माहट देने के हर एक उपाय किए जा सकें।
तो यहाँ के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि गेहूं की अगेती किस्मों में सिंचाई का कार्य जरूर कर लें। इसी के साथ गेहूं की पिछेती किस्मों की बुआई इस हफ्ते पूरी कर सकते हैं। साथ ही यहाँ के मुर्गी पालकों को ये सलाह है कि मुर्गियों को ठंड से बचाने के इंतजाम जरूर कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं हम झारखंड की।
झारखंड का रुख करेंगे तो वहाँ के मौसम को देखते हुए झारखंड का जो दक्षिण पूर्वी पठारी क्षेत्र है वहाँ पे गेहूँ और आलू की सिंचाई कर लें।
जी।
इसी के साथ साथ मध्य और उत्तरी पूर्वी पठारी क्षेत्र में गेहूँ की अगैती किस्म और सरसों, इसी के साथ चने, इन तीनों फसलों की खेतों में सिंचाई की जा सकती है। अब बात करते हैं प्याज की, तो प्याज की नर्सरी की तैयारी और लौकी, खीरा, करेला, तरबूज और खरबूजे के लिए भूमि तैयार करने का वक्त हो चला है, तो वहाँ के किसान भाई इस कार्य को पूरा कर सकते हैं। साथ ही साथ जो दुधारू पशु है, अब पशुओं के बारे में बात करते हैं तो उनको ठंड से बचाना होगा और इस कार्य को करने के लिए जो बोरे होते हैं, बोरियां जो होती हैं, उससे उनको ढका जा सकता है ताकि वो ठंड से बचे रहें। इसी के साथ अब उनके खाने की बात करते हैं तो उनके खाने में गुड़ और कैल्शियम को देना होगा ताकि उनका स्वास्थ्य ठीक रहे इस ठंड में।
जी, तो झारखंड के किसानों को ये सलाह है कि वो इस हफ्ते गेहूं और सरसों में सिंचाई का कार्य कर सकते हैं। इसी के साथ मवेशियों को ठंड से बचाने के इंतजाम जरूर कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं उड़ीसा की।
उड़ीसा का रुख करेंगे तो मौसम को देखते हुए उड़ीसा का जो पश्चिमी इलाका है वहाँ पे धान की कटाई के तुरंत बाद मूंग, काली उड़द और सूरजमुखी की बुआई और भूमि तैयार करने का कार्य जारी रखा जा सकता है। इसी के साथ साथ उड़ीसा का जो पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी तटीय इलाका है, जो तटवर्ती इलाका है वहाँ पे, और जो मैदानी क्षेत्र हैं, इन सारे इलाकों में धान, गेहूं और रबी दालों की नर्सरी की बुआई का कार्य पूरा किया जा सकता है। साथ ही साथ प्याज की रोपाई, जो किसान भाई प्याज की खेती करना चाहते हैं उड़ीसा के, वो प्याज की रोपाई का कार्य पूरा कर लें।
जी।
साथ ही जो उड़ीसा का उत्तरी पूर्वी पठारी क्षेत्र है वहाँ पे गेहूं, मूंगफली, चना, मटर और प्याज की बुआई और इसी के साथ हरी मिर्च की रोपाई का कार्य भी जारी रखा जा सकता है।
तो उड़ीसा के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वहाँ के किसान गेहूं, मटर, चना और मूंगफली की बुआई इस हफ्ते कर सकते हैं। फिलहाल वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी हमारी चर्चा जारी रहेगी।
कर्नाटक का रुख करते हैं तो पूर्वी शुष्क इलाका जो कर्नाटक का है वहाँ पे रागी की कटाई पूरी कर लें और सूरजमुखी और मूंगफली की बुआई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि देश के दक्षिण भारत के किसान इस हफ्ते क्या कर सकते हैं।
तो दक्षिणी भारत का रुख करते हैं सबसे पहले आंध्र प्रदेश। जैसे कि वहाँ का मौसम इस हफ्ते सही रहेगा तो मौसम को देखते हुए अनंतपुर ज़िले में मसूर की अच्छी पैदावार के लिए सिंचाई कर लें।
जी।
अब रुख करते हैं हम तेलंगाना का। तो तेलंगाना के किसान भाई इस पूरे हफ्ते जो दक्षिणी तेलंगाना में रहते हैं वहाँ पे चावल की नर्सरी को ठंड से बचाने के लिए रात के वक्त पॉलीथीन का कवर इस्तेमाल करें, जिससे फसलें जो हैं वो सुरक्षित रहेंगी। साथ ही साथ तेलंगाना का जो उत्तरी क्षेत्र है वहाँ पे रबी धान और मक्के की बुआई का कार्य किसान भाई जारी रख सकते हैं।
तेलंगाना के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि रबी धान और मक्का की बुआई का कार्य इस हफ्ते किया जा सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं कर्नाटक की।
कर्नाटक का रुख करते हैं तो पूर्वी शुष्क इलाका जो कर्नाटक का है वहाँ पे रागी की कटाई पूरी कर लें और सूरजमुखी और मूंगफली की बुआई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं। इसी के साथ उत्तरी पूर्वी क्षेत्र जो कर्नाटक का है वहाँ पे गेहूँ की फसलों में सिंचाई कर लें। साथ ही साथ मिर्च की कटाई और कपास की बुनाई का ये वक्त है तो वहाँ के किसान भाई इन कार्यों को भी पूरा कर सकते हैं।
जी।
इसी के साथ साथ दालों की बुआई का कार्य भी वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी, तो कर्नाटक के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वो रागी की कटाई का कार्य जरूर कर लें। इसी के साथ कपास की बुनाई का कार्य भी इस हफ्ते किया जा सकता है। अगर बुआई की बात करें तो दालों की बुआई इस हफ्ते की जा सकती है। इसी के साथ सूरजमुखी और मूंगफली की बुआई के लिए भी हफ्ता सही रहेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं हम पश्चिमी भारत की, वहाँ के किसान इस हफ्ते क्या कर सकते हैं।
तो पश्चिमी भारत में सबसे पहले हम बात करेंगे महाराष्ट्र की। तो महाराष्ट्र का जो कोंकणी इलाका है, कोंकण में मौसम को देखते हुए सब्जियों, आम और काजू के बगीचों में सिंचाई करें, साथ ही उर्वरक का छिड़काव भी कर लें।
जी।
इसके अलावा मूंगफली, मूंगफली की जो खेत है उनमें सिंचाई करने का वक्त हो चला है तो ये कार्य वहाँ के किसान भाई पूरा कर सकते हैं।
जी।
साथ ही साथ रबी धान और रागी की रोपाई का कार्य वहाँ के किसान भाई पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा जो धान पहले से बोए जा चुके हैं, प्रत्यारोपित धान जो है, और रागी में दो से तीन सेंटीमीटर जो जल स्तर है उसको बनाए रखें, उससे ज़्यादा ना हो, ताकि किसान भाइयों को किसी तरीके का आगे चलकर नुकसान ना हो सके।
तो महाराष्ट्र के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि वो रागी और रबी धान की रोपाई का कार्य इस हफ्ते कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की।
मध्य प्रदेश का रुख करते हैं तो मध्य प्रदेश का जो सतपुड़ा पहाड़ी इलाका है वहाँ पे फूल गोभी, बंद गोभी, गाजर, मूली और प्याज की रोपाई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी।
इसके अलावा मध्य प्रदेश का जो मालवा पठारी इलाका है वहाँ पे प्याज, टमाटर, बैंगन, मिर्च, बंद गोभी और फूल गोभी की रोपाई का कार्य वहाँ के किसान भाई जारी रख सकते हैं।
जी।
इसके अलावा जैसे कि तापमान में गिरावट निरंतर बना हुआ है तो तापमान के गिरावट को देखते हुए पशुओं को, फिर से वही बात कि पशुओं को ठंड से बचाने के हर एक उपाय करने होंगे।
हम्म।
साथ ही साथ जो कुक्कुट पालक हैं, यानी कि जो मुर्गी पालक है, पोल्ट्री फार्मर्स, उनको भी अपनी मुर्गियों को ठंड से बचाने के खास उपाय करने होंगे ताकि उनको किसी भी तरीके का नुकसान ना हो सके।
जी, तो मध्य प्रदेश के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि सब्जियों की रोपाई का कार्य वो इस हफ्ते कर सकते हैं, साथ ही वहाँ के मुर्गी पालक मुर्गियों को ठंड से बचाने के इंतजाम जरूर कर लें। चलिए अब बात कर लेते हैं गुजरात की।
गुजरात का रुख करते हैं तो गुजरात का जो दक्षिणी भारी वर्षा वाला इलाका है वहाँ पे तरबूज की बुआई जारी रखी जा सकती है इस वक्त।
जी।
साथ ही साथ गन्ने और सब्जियों में हल्की सिंचाई करने का वक्त हो चला है, तो इन कार्यों को भी किसान भाई पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा खड़ी फसलें, उनमें से खरपतवार हटाने के लिए हाथ से ही किसानों को निराई करना होगा, तो इन कार्यों को समय रहते किसान भाई पूरा कर सकते हैं।
जी, तो गुजरात के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि गन्ने और सब्जियों में सिंचाई का कार्य जरूर कर लें। इसी के साथ खड़ी फसलों में हाथ से निराई का कार्य भी किया जा सकता है। इसके अलावा कोई और सुझाव?
इसके अलावा जो पकी हुई सब्जियां हैं, जिन्होंने सब्जियां उगाई हैं और जो पक गई हैं, उनकी कटाई का कार्य जारी रखा जा सकता है।
जी।
वक्त हो चला ये कार्य करने का। साथ ही गुजरात का जो उत्तरी इलाका है, तो वहाँ के शुष्क मौसम को देखते हुए सरसों, कपास और सौंफ, इन सारी फसलों में सिंचाई करने का वक्त हो चला है। साथ ही साथ अब फिर से पशुओं की बात करना चाहूँगा तो जो दुधारू पशु हैं उनके पीने के लिए गर्म पानी का इंतज़ाम कर ले पशुपालक, और साथ ही जानवरों को ठंड से बचाने का इंतज़ाम निरंतर करते रहें ताकि उनके पशुओं की सेहत पे कोई असर ना पड़ सके।
इसी के साथ गुजरात के किसानों को ये भी सलाह है कि इस हफ्ते पकी हुई सब्जियों की कटाई का कार्य जरूर कर सकते हैं और जानवरों और मवेशियों को ठंड से बचाने के इंतजाम करें। चलिए अब बात कर लेते हैं राजस्थान की।
राजस्थान का रुख करते हैं तो राजस्थान का जो अर्ध शुष्क पूर्वी इलाका है वहाँ पे खड़ी फसलों को पाले से बचाया जाए, इसके इंतज़ाम वहाँ के किसान भाइयों को करना होगा।
जी।
साथ ही साथ जो राजस्थान का पहाड़ी इलाका है और जो दक्षिणी मैदानी इलाका है वहाँ पे गेहूं, जौ और सब्जियों में निराई और सिंचाई का वक्त हो चला है, तो इन कार्यों को भी किसान भाइयों को कर लेना चाहिए।
जी, तो राजस्थान के किसानों को इस हफ्ते ये सलाह है कि गेहूं, जौ और मसूर में सिंचाई का कार्य जरूर कर लें। इसी के साथ निराई का कार्य भी इस हफ्ते किया जा सकता है। आकाश, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी तमाम जानकारी हमारे किसानों को दी।
धन्यवाद।
तो फिलहाल हमारे कार्यक्रम में इतना ही। अगले हफ्ते फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्ते।